दोस्तों, जानते हैं junior world cup hockey में आज खेले गए मुकाबलों में भारत का प्रदर्शन और दूसरी टीमों का प्रदर्शन कैसा रहा। आज दिन का पहला मुकाबला अर्जेंटीना वर्सेज इजिप्ट में था। अर्जेंटीना ने अपने चिर परिचित अंदाज में इजिप्ट की टीम को एक तरफा मैच में जीरो के मुकाबले चौदह गोल से हराया। पूल डी में ये मैच होने के बाद अर्जेंटीना पहले स्थान पर, जर्मनी दूसरे स्थान पर है। पाकिस्तान और इजिप्ट तीसरे और चौथे स्थान पर हैं। वहीं दिन का दूसरा मुकाबला नीदरलैंड वर्सेस साउथ कोरिया था। नीदरलैंड नीदरलैंड ने ज़बरदस्त परफॉर्म करते हुए कोरिया की टीम को पाँच के मुकाबले बारह गोल से हराया। वहीं इसी ग्रुप यानी ग्रुप सी में एक और मुकाबला स्पेन वर्सेस यूनाइटेड स्टेट था। स्पेन ने यूएस को एक तरफा मुकाबले में जीरो के मुकाबले सत्रह गोल से हरा दिया। ग्रुप सी में स्पेन और नीदरलैंड पहले और दूसरे स्थान पर हैं। ग्रुप बी में आज पहला मुकाबला फ्रांस वर्सेस पोलैंड था। फ्रांस ने पोलैंड को एक के मुकाबले सात गोल से हराया। वहीं इस ग्रुप में आज के दिन का अंतिम मुकाबला India vs Canada था। भारत ने यहाँ कनाडा की टीम को एक के मुकाबले तेरह गोल से हराया, जहां संजय सिंह और अरिजीत सिंह ने गोल की हैट्रिक लगाई। वहीं अरिजीत सिंह आज मैन ऑफ the match रहे। भारत का अगला मैच 27 तारीख को पोलैंड से है। क्वार्टर फाइनल क्वार्टर फाइनल में जाने के लिए भारत को ये मैच हर हाल में जीतना होगा। कल के मुकाबलों की बात करते हैं। कल के मुकाबलों में पहला मुकाबला साउथ अफ्रीका वर्सेस चिली सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर शुरू होगा। वहीं दूसरा मुकाबला इसी ग्रुप के अंदर मलेशिया वर्सेस बेल्जियम इवनिंग में सात बजकर तीस मिनट पर होगा। दोपहर बारह बजे कोरिया वर्सेस यूएस और दो बजकर तीस मिनट पर स्पेन वर्सेस नीदरलैंड का मुकाबला होगा। शाम को पाँच बजे अर्जेंटीना वर्सेस जर्मनी का मुकाबला होगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।